अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, इस लेक्चर में हम ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन और इनवर्स ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन से रिलेटेड पढ़ेंगे। आप लोगों को पता है चैप्टर वन में हम टाइप्स ऑफ फंक्शन ही पढ़ रहे हैं। लास्ट लेक्चर में हमने तेईस टाइप टोटल पढ़ ली थी फंक्शन की, तो चौबीस पच्चीस टाइप थी ट्रिग्नोमेट्रिक और इनवर्स ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन। लेकिन वो टाइप देखो, ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन को एज सच को डिफाइन नहीं कर रहे होते। यहाँ पे अगर आप देखो सेकेंड ईयर में तो हम उनकी डोमेन और रेंज देख रहे होते हैं या इनके ग्राफ हम देख रहे होते हैं कि भाई ये ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन का ग्राफ है, ये इसकी डोमेन है, ये रेंज है। हम इन फंक्शंस के बारे में ये पढ़ रहे होते हैं। तो ये जो डोमेन और रेंज है ये बहुत इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है। अगर आप क्या कहते हैं, आपको कॉन्सेप्ट ना पता हो इसका, तो डोमेन और रेंज इन छः ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन, छः इनवर्स ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन की आप याद नहीं रख सकोगे, तो एग्जाम में आप बैठ जाओगे ऐसी, ठीक है, क्योंकि रट्टे आपके नहीं लग सकते, बड़ी मुश्किल होती है इनकी। तो बाद में मैं एक टेबल बना दूंगा जिसमें डोमेन और रेंज लिखी हुई होगी। अभी जस्ट मैं समझा रहा हूँ, अगर आप भूल जाओ तो किस तरीके से आप याद रखोगे इनकी डोमेन और रेंज। ये टॉपिक फर्स्ट ईयर ट्रिग्नोमेट्री में भी है, तो मैं एक दफ़ा समझा रहा हूँ। बाकी ट्रिग्नोमेट्री फंक्शन जब आए फर्स्ट ईयर में तो आप इसी लेक्चर को देख लेना, आपको वहाँ कॉन्सेप्ट समझ आ जाएगा। प्राइमरी टॉपिक तो ये फर्स्ट ईयर का है, वहाँ पे आपको पता होना चाहिए, लेकिन मुझे पता है आप लोगों को ये आइडिया नहीं होगा, तो इसलिए पहले मैं ये करवा रहा हूँ। <clears throat> सबसे पहला फंक्शन जो है वो है साइन फंक्शन। साइन फंक्शन का एक ग्राफ होता है। एक तो आप इन सब ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन के ग्राफ याद कर लो, ठीक है, और आपको ये पता होना चाहिए एक्स एक्सिस से किस पॉइंट पे मिल रहे हैं, वाई एक्सिस से किस पॉइंट पे मिल रहे हैं, ये सब आपको आइडिया होना चाहिए। अब अगर आप साइन एक्स की बात करो तो साइन एक्स एक्स एक्सिस से सबसे पहले ओरिजिन पे मिलता है, ठीक है, फिर इस पॉइंट पे मिल रहा होता है। ये पॉइंट क्या होता है, ये पॉइंट होता है, अच्छा देखो ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन में जो एक्स एक्सिस है इसमें आप एंगल पुट कर रहे होते हो और वाई एक्सिस पे आपके पास वैल्यू आ रही होती है, तो इस पे एंगल क्या होता है, पाई होता है, ठीक है। एक्स वैल्यू पाई है और वाई वैल्यू क्या मिल रही है, जीरो मिल रही है। आपको पता है जब आप साइन के अंदर 180 डिग्री पुट करो तो आंसर जीरो आ रहा होता है। इसी तरह इस पॉइंट पे भी, ये पॉइंट क्या है, टू पाई कॉमा जीरो, मतलब साइन थ्री सिक्सटी पे भी क्या होता है, जीरो होता है। तो इन पॉइंट पे साइन जो एक्स एक्सिस से मिल रहा होता है, जितने भी मल्टीपल है ना पाई के, वन pi, two pi, three pi, four pi, इन सब पे साइन की वैल्यू जीरो हो रही होती है। और नेगेटिव के लिए भी आप ये कर सकते हो। और साइन फंक्शन के बारे में एक बात याद कर लो कि साइन की मैक्सिमम वैल्यू मैक्सिमम वैल्यू जो है वो वन हो सकती है और मिनिमम वैल्यू माइनस वन हो सकती है। आप साइन के अंदर कुछ भी एंगल पुट कर दो, आंसर वन से ग्रेटर नहीं हो सकता, आंसर माइनस वन से कम नहीं हो सकता। ये साइन फंक्शन की बात होती है, ठीक है। तो अगर मैं यहाँ पे, अच्छा डोमेन क्या होती है, एक्स वैल्यूज़, रेंज क्या होती है, वाई वैल्यूज़। तो अगर आपसे पूछा जाए कि साइन फंक्शन की डोमेन क्या है, तो साइन फंक्शन की डोमेन सब रियल नंबर्स हैं, सब रियल नंबर्स हैं, आप कुछ भी पुट कर सकते हो, देखने में लग रहा है आपको, आप कुछ भी पुट कर सकते हो। मैंने बताया था अगर आपको ग्राफ याद हो ना तो जस्ट आप ये देखो कि आपका ग्राफ एक्स एक्सिस पे कहाँ कहाँ फैला हुआ है। तो देखो ये पॉजिटिव एक्स एक्सिस पे भी फैला हुआ है और नेगेटिव एक्स एक्सिस पे भी फैला हुआ है। तो डोमेन तो है इसकी रियल नंबर। और जहाँ तक बात की जाए रेंज की, ठीक है, रेंज का मतलब होता है आपका ग्राफ जो है वो वाई एक्सिस पे कितना फैला हुआ है। और अगर आप साइन का ग्राफ देखो, साइन की जितनी पीक हैं वो सब वन से ऊपर नहीं हो सकती, इसी तरह जितनी पीक हैं वो माइनस वन से नीचे नहीं हो सकती। तो आपका जो ग्राफ है साइन का, ये वन और माइनस वन वाई वैल्यू के दरमियान ही बनता है, ना ऊपर जाता है ना नीचे जाता है। तो इसका मतलब रेंज क्या है यहाँ पे, माइनस वन से लेके वन तक, ठीक है। माइनस वन से बाहर कोई वैल्यू नहीं आ सकती और वन से बाहर भी कोई वैल्यू नहीं आ सकती, मतलब माइनस वन से कोई छोटी वैल्यू नहीं आएगी, वन से कोई बड़ी वैल्यू नहीं आएगी। और ये जो ब्रैकेट वाली नोटेशन है ये मैंने पहले भी बताई है कि स्क्वायर ब्रैकेट का मतलब होता है वो वैल्यू शामिल है। तो देखो यहाँ पे माइनस वन भी आ सकता है, माइनस वन भी आ सकता है और वन भी आ सकता है। तो माइनस वन और वन दोनों पर मैंने स्क्वायर ब्रैकेट लगाई हुई है और इनके दरमियान की तो ऑब्वियसली सब वैल्यूज़ हैं, वो सब साइन की क्या होती है, रेंज होती है। अगर आप कोसाइन की बात करो तो एक बात तो कोसाइन की सेम होती है, बल्कि दोनों बातें सेम हैं कि आपका कोसाइन का ग्राफ देखो ये भी वन से ऊपर नहीं जाएगा, इसी तरह माइनस वन से नीचे नहीं जाएगा। तो यहाँ पे अगर आप इसकी रेंज देखो तो इसकी रेंज भी क्या है, माइनस वन से लेके वन। और अगर आप डोमेन की बात करो तो इसकी डोमेन सब रियल नंबर्स हैं। देखो आपका ग्राफ पॉजिटिव एक्स एक्सिस पे फैला हुआ है और नेगेटिव एक्स एक्सिस पे भी फैला हुआ है। और कॉस की बात करो तो कॉस अगर मैं बात करूँ एक्स एक्सिस से कब मिलता है ये, ठीक है, तो इस पॉइंट पे एक्स एक्सिस से मिल रहा है, इस पॉइंट पे मिल रहा है। ये सारे पॉइंट क्या होते हैं, देखो ये वाला पॉइंट होता है पूरा पाई, ठीक है, तो ये वाला पॉइंट होता है पाई बाय टू। आपको वैसे भी पता है कि जब आप कॉस 90 डिग्री पुट करो तो आंसर क्या होता है, ज़ीरो आ रहा होता है। तो 90 पे ज़ीरो है। इसी तरीके से ग्राफ जब इधर जाएगा तो ये पॉइंट हो जाएगा three pi by two. Three pi by two पे भी आपको आ, ये पॉइंट हो जाएगा थ्री पाई बाय टू नहीं होगा, ये थ्री पाई बाय टू ये वाला पॉइंट है, सॉरी ये वाला पॉइंट पाई बाय टू है जिस पे एक्स एक्सिस से मिल रहा है। इसी तरह ये पाई है, ये पॉइंट हो जाएगा थ्री पाई बाय टू, ठीक है। तो आप देखो पाई बाय टू पे भी एक्स एक्सिस से मिल रहा है, थ्री पाई बाय टू पे भी एक्स एक्सिस से मिल रहा है, ये पॉइंट होगा फोर पाई, ठीक है। तो फोर पाई पे तो ऊपर है ये, दोबारा कब मिलेगा, ये वाला पॉइंट हो जाएगा फाइव पाई बाय टू। दोबारा कोसाइन अपने एक्स एक्सिस से मिलेगा फाइव पाई बाय टू पे, मतलब 90, 270, 450 डिग्री इन पे ये एक्स एक्सिस से मिल रहा होता है। Same y negative x axis के लिए भी ये वैल्यू होंगी, बस नेगेटिव लगा देना।
तो ये तो बात होगी कोसाइन फंक्शन से रिलेटेड। और वाई एक्सिस पे कब मिल रहा है ये भी पूछ सकते हैं। जो वन वैल्यू है, जब एक्स वैल्यू ज़ीरो है और वाई वैल्यू मतलब ज़ीरो डिग्री जब आप पुट करते हो तो आंसर क्या आता है, वन आता है, ठीक है। और अगर साइन की बात की जाए तो साइन वाई एक्सिस से कब मिलता है, ओरिजिन के ऊपर। अगर आप देखो ये ग्राफ जो है ये वाई एक्सिस पे कब है, ओरिजिन के ऊपर है, इसके अलावा ये वाई एक्सिस के ऊपर नहीं है, ठीक है। मतलब ज़ीरो कॉमा ज़ीरो के ऊपर ही ये ग्राफ वाई एक्सिस को क्रॉस कर रहा है, बाकी किसी पॉइंट पे वाई एक्सिस को क्रॉस नहीं करेगा। और कोसाइन फंक्शन ज़ीरो कॉमा वन पॉइंट पे क्रॉस कर रहा है वाई एक्सिस को। अब अगर बात की जाए टेंजेंट फंक्शन की, तो टेंजेंट फंक्शन थोड़ा डिफरेंट होता है। उसमें आपको एक वर्ड होता है, मैं आगे भी आप लोगों को बताऊंगा, एसिम्प्टोट। एसिम्प्टोट एक ऐसी लाइन होती है जिस पे आपका कर्व उस स्ट्रेट लाइन के पास होता है। जैसे अगर मैं साइन फंक सॉरी ट्रिग्नोमेट्रिक टेंजेंट की अगर मैं बात करूं तो देखो आपका कर्व इस टाइप का आ रहा है, एक स्ट्रेट लाइन के पास बिल्कुल अप्रोच कर रहा है। तो अगर एक कर्व एक स्ट्रेट लाइन के पास अप्रोच कर रहा है, मतलब इन दोनों के दरमियान डिस्टेंस जो है वो ऑलमोस्ट ज़ीरो के बराबर है, मतलब ऑलमोस्ट ये मिल रही हैं लेकिन एक्चुअल में मिलेंगे नहीं है, कुछ ना कुछ इनके दरमियान डिस्टेंस रहेगा। तो ऐसी स्ट्रेट लाइन जो कर्व के बिल्कुल अप्रोच कर रही होती है, उसके पास होती है, उनके दरमियान डिस्टेंस ऑलमोस्ट ज़ीरो के बराबर होता है, लेकिन वो कभी मिलती नहीं है। तो इस स्ट्रेट लाइन को आप क्या बोलते हो, एसिम्प्टोट। तो टेंजेंट के ग्राफ में आपको वैसे भी पता है, अगर आप टेंजेंट 90 डिग्री पुट करो तो कैलकुलेटर आपको एरर दे रहा होता है। एरर मतलब वो अनडिफाइन हो जाता है। अनडिफाइन को हम इन्फिनिटी से नॉर्मल शो कर रहे होते हैं। और देखने में भी लग रहा है पाई बाय टू पे आपका ग्राफ बढ़ता जा रहा है, मतलब बहुत बड़ी आपके पास एक वाई वैल्यू आ रही है, ठीक है। इसी तरह माइनस पाई बाय टू अगर आप कैलकुलेटर में पुट करो तब भी देखो आपका ग्राफ नीचे की तरफ जाता जा रहा है, मतलब आपको एक बहुत बड़ी वाई वैल्यू मिल रही होगी, जिसको आप आमतौर पर इन्फिनिटी से लिख रहे होते हो। तो टेंजेंट के ग्राफ में आपको एसिम्प्टोट जो है वो ऑड मल्टीपल ऑफ 90 डिग्री उस पर मिल रहे होते हैं। ऑड मल्टीपल मतलब one pi by two, three pi by two, five pi by two, इन सब पे आपको देखो एसिम्प्टोट मिल रहे होंगे। और नेगेटिव के लिए भी आप कर सकते हो, negative pi by two, negative three pi by two, negative five pi by two, आपको क्या मिलते हैं यहाँ पे, एसिम्प्टोट मिल रहे होते हैं। और ये एसिम्प्टोट मैंने लाइन बनाई हुई है यहाँ पे, ठीक है। तो ये एक बेसिक टेंजेंट का ग्राफ है। बाकी आप देखो ये 90 डिग्री है, ये वाला पॉइंट पाई होता है, ठीक है। अगर आप टेंजेंट में पाई पुट करो, मतलब 180 डिग्री पुट करो, तो आंसर ज़ीरो आ रहा होता है। तो टेंजेंट का ग्राफ एक्स एक्सिस से कब कब मिलेगा, एक तो ज़ीरो पे मिल रहा है, एक पाई पे मिल रहा है, इसी तरीके से एक टू पाई पे मिलेगा। नेगेटिव के लिए भी आप ये आ, कर सकते हो। और अगर आप बात करो वाई एक्सिस से कब मिलेगा, तो वो जस्ट ओरिजिन के ऊपर मिल रहा है। तो ये तो बेसिक इन तीनों कर्व के बारे में मैंने आप लोगों को बता दिया, इनके कर्व को मैंने एक्सप्लेन कर दिया। अच्छा, अगर इसकी मैं डोमेन और रेंज निकालूं तो डोमेन इसकी क्या है, देखो यहाँ पे मसला आ गया। मसला ये आ गया कि अगर आप कैलकुलेटर में देखो, आप कैलकुलेटर में 90 डिग्री पुट नहीं कर सकते, आप कैलकुलेटर में 270 डिग्री नहीं पुट कर सकते टेंजेंट के अंदर, जितने ये ऑड मल्टीपल हैं 90 के। इसी तरह आप 450 नहीं पुट कर सकते कैलकुलेटर में। और अगर आप नेगेटिव की बात करो तो सेम, आप माइनस नाइन्टी नहीं पुट कर सकते, आप माइनस टू सेवेंटी डिग्री नहीं पुट कर सकते टेंजेंट के अंदर। तो डोमेन मैंने क्या बताया था, डोमेन एक्स वैल्यूज़ होती हैं जो आप किसी फंक्शन के अंदर पुट कर सकते हो। अब टेंजेंट के अंदर आप ये वाली वैल्यूज़ पुट नहीं कर सकते, बाकी आप सब पुट कर सकते हो। मतलब बाकी आप कोई भी रियल नंबर पुट कर सकते हो सिवाय इन वैल्यूज़ के। तो उसकी डोमेन मैं किस तरीके से लिखूंगा, रियल नंबर, मतलब इसकी डोमेन जो है वो रियल नंबर है सिवाय इन नंबर्स के। वो नंबर्स क्या है, वो नंबर्स है जैसे आप पूरा एक सेट बना सकते हो, pi by two, three pi by two, अच्छा फिर आप लिख सकते हो five pi by two, seven pi by two. ये सब जितने नंबर हैं इनको आपने निकालना है रियल नंबर में से, क्योंकि ये वो नंबर्स हैं जो आप टेंजेंट के अंदर पुट नहीं कर सकते, ठीक है। तो मैं प्लस माइनस लगा रहा हूँ क्योंकि पॉजिटिव नेगेटिव दोनों पे नहीं आप पुट कर सकते, ठीक है। अब मसला है कि आप कितनी लिस्ट बनाओगे, आप मतलब क्या सबको लिस्ट करोगे, कहीं ना कहीं तो रोकोगे ना, या डॉट डॉट लगाओगे, क्या करोगे। तो उसका बेस्ट तरीका ये है कि हम इसको एक और तरीके से शो कर रहे होते हैं, ज़रा उसको देख लो। इन सब वैल्यूज़ को वो शो करने का तरीका ये होता है two n plus one pi by two where n belongs to integer. ये वो वैल्यूज़ है जो टेंजेंट में मसला करती हैं। कैसे, जब आप एन की वैल्यू ज़ीरो पुट करोगे यहाँ पे तो आंसर क्या आ जाएगा, पाई बाय टू आ जाएगा। जब आप एन की वैल्यू वन पुट करोगे तो आंसर आ जाएगा थ्री पाई बाय टू। जब आप एन की वैल्यू टू पुट करोगे तो आंसर आ जाएगा फाइव पाई बाय टू। मतलब टू को टू से मल्टीप्लाई करो four, four plus one five, five pi by two. तो देखो यही तो वो वैल्यूज़ है जो हमें मसला कर रही हैं। तो इंस्टेंट कि आप ये सारी चीज़ें लिखो, इसके बजाय आप जस्ट ये लिख दो कि two n plus one pi by two, ठीक है, where n belongs to integers. तो रियल नंबर में से इनको आप हटा दो, बाकी जो भी नंबर्स होंगे वो आप टेंजेंट में पुट कर सकते हो, वो टेंजेंट की डोमेन हो जाएगी। और अगर बात की जाए रेंज की, तो दिखने में लग रहा है आपका ग्राफ जो है वो वाई एक्सिस पे फैला हुआ है, मतलब आपको पॉजिटिव वाई वैल्यू भी मिल रही है। देखो आपका ग्राफ बढ़ता जा रहा है पॉजिटिव वाई एक्सिस में, तो आपको पॉजिटिव वाई वैल्यू भी मिलती जाएंगी, आपको नेगेटिव वाई वैल्यू भी मिलती जाएंगी। तो रेंज जो है वो इसकी सब रियल नंबर है, कोई भी इसके अंदर रिस्ट्रिक्शन नहीं है। अब देखो मसला ये होता है कि ये तो मैंने नॉर्मल इनकी डोमेन रेंज बता दी, अब दूसरा कॉन्सेप्ट होता है इनके इन्वर्स की डोमेन रेंज, ठीक है। अब इन्वर्स फंक्शन में क्या इसमें आ, सीन होता है, देखो आ, मैंने आप लोगों को बताया था कि किसी भी इस कॉन्सेप्ट को जहन में रखो, अगर आपने इन्वर्स निकालना है तो जितने भी बाइजेक्टिव फंक्शन हैं उनका अगर आप इन्वर्स निकालो तो वो फंक्शन होता है, बाकी जितने भी फंक्शन हैं उनका जब आप इन्वर्स निकालोगे तो वो रिलेशन आएगा, ठीक है। ये मैंने आप लोगों को बात बता दी थी पहले। अब अगर आप इन ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन को देखो तो ये बाइजेक्टिव नहीं है। बाइजेक्टिव पता करने का तरीका क्या होता है? अच्छा, बाइजेक्टिव या वन टू वन, ये एक ही मानों में हम इस्तेमाल कर रहे होते हैं, फ़र्क है इनमें, लेकिन नॉर्मली हम एक ही मानों में इस्तेमाल कर रहे होते हैं इसको। तो मैंने बताया था वन टू वन को चेक करने का तरीका क्या होता है, आप हॉरिजॉन्टल लाइन ड्रॉ करते हो तो देखो एक हॉरिजॉन्टल लाइन कितने पॉइंट को क्रॉस कर रही है, तो ये तो वन टू वन नहीं है, मतलब बाइजेक्टिव नहीं है ये। जब वन टू वन नहीं होगा तो बाइजेक्टिव कैसे होगा? इसमें भी देखो हॉरिजॉन्टल लाइन कितने पॉइंट को क्रॉस कर रही है, और सेम इसमें भी यही है। तो इससे नुकसान ये होगा कि जब आप इनका इन्वर्स निकालोगे तो वो फंक्शन नहीं आएगा, इनका इन्वर्स क्या हो जाएगा, रिलेशन हो जाएगा, क्योंकि जितने भी बाइजेक्टिव फंक्शन है सिर्फ उन्हीं का इन्वर्स क्या होता है, फंक्शन होता है। तो अब हम क्या करेंगे, हमने भाई इनके इन्वर्स को फंक्शन बनाना है, तो बनाने के लिए हम क्या करेंगे, हम इनकी डोमेन को रिस्ट्रिक्ट कर देंगे। रिस्ट्रिक्ट करने का मतलब कि हम कुछ ऐसा करेंगे कि इनको हम वन टू वन बना दें। अब वो ज़रा देखो, वो करने का तरीका ये होगा कि आप इस ग्राफ को ना रिमूव कर दो कुछ एक्स वैल्यूज़ पे। जैसे ये एक्स वैल्यू है, इससे पहले पूरे ग्राफ को आप रिमूव कर दो, जितना भी था रिमूव कर दिया। इसी तरह एक्स एक्स वैल्यू से पहले, इस एक्स वैल्यू के बाद जितना भी फंक्शन है आपका, इसको रिमूव कर दो। अब ये जो फंक्शन आया है, ज़रा देखो ये वन टू वन है नहीं। अब अगर आप इसके अंदर हॉरिजॉन्टल लाइन बनाओगे तो वो एक ही पॉइंट पे क्रॉस करेगी, इसका मतलब ये जो है ये बाइजेक्टिव फंक्शन हो गया। इसी हिस्से को मैंने यहाँ पे ये बनाया हुआ है, ठीक है। अगर आप इस पर हॉरिजॉन्टल लाइन बनाओ तो टेस्ट पास होगा, हर हॉरिजॉन्टल लाइन एक ही पॉइंट पे क्रॉस कर रही है। इसका मतलब आपका साइन फंक्शन जो है ये अब वन टू वन बन गया। अब अगर आप इसका इन्वर्स मालूम करोगे तो वो क्या होगा, फंक्शन ही होगा, ठीक है। अब ये चीज़ बताने का मकसद ये है कि इनवर्स ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन की डोमेन और रेंज याद किस तरीके से करोगे आप लोग, उसका मैं कॉन्सेप्ट बता रहा हूँ। अब स्टूडेंट ये बोल सकते हैं कि मैंने ये वाला हिस्सा यूज चूज़ किया है। अगर आप इस पूरे साइन फंक्शन को बनाओ तो अगर आप इतना हिस्सा चूज़ कर लो ये वाला, तो ये वाला हिस्सा भी तो वन टू वन है। अगर आप जस्ट इतना वाला हिस्सा देखो, ये भी हॉरिजॉन्टल लाइन को पास कर रहा है, लेकिन देखो ये हिस्सा जो है काफ़ी अजीब हो जाएगा, क्योंकि ये जो एंगल होता है ना, ये एंगल होता है पाई बाय टू, और ये वाला एंगल हो जाएगा पाई, और ये हो जाएगा थ्री पाई बाय टू। तो अगर आपने ये वाला हिस्सा कंसीडर किया ना, इसमें एंगल काफ़ी अजीब से होंगे, 90 से लेके 270 के दरमियान, 180, 150 इस टाइप के होंगे। तो बेस्ट तरीका है कि आप ये वाला हिस्सा चूज़ करो, क्योंकि इसमें एंगल काफ़ी ईजी होंगे, ज़ीरो से लेके 90 होंगे, ज़ीरो से लेके माइनस नाइन्टी होंगे, तो इसलिए हम अपनी आसानी के लिए ये वाला चूज़ करते हैं, वरना चूज़ आप ये भी कर सकते हो।
ठीक है। अच्छा, ये जो हम डोमेन रिस्ट्रिक्ट करने के बाद साइन फंक्शन आता है ना, इसका एक नाम है जिसको हम बोलते हैं प्रिंसिपल साइन फंक्शन। तो अगर एमसीक्यू में पूछ सकते हैं, आप लोगों को आइडिया होना चाहिए। और मे बी वो आपसे पूछें कि प्रिंसिपल साइन फंक्शन की डोमेन और रेंज बताओ, ठीक है। तो अब ज़रा वो देखो कि जब आप इसको रिस्ट्रिक्ट करते हो तो ये वो पॉइंट होता है पाई बाय टू जो मैंने बताया था, ये वाला पॉइंट पाई बाय टू होता है और ये वाला पॉइंट माइनस पाई बाय टू होता है। तो अगर आप इसकी डोमेन देखो, ये फंक्शन बस इसके दरमियान इस एक्स वैल्यू पे ड्रॉ हुआ हुआ है, बाकी किसी भी एक्स वैल्यू पे ड्रॉ नहीं हुआ हुआ। तो इसकी डोमेन क्या हो जाएगी, माइनस पाई बाय टू से लेके पाई बाय टू, ठीक है। और अगर आप इस ग्राफ को देखो तो अभी भी ये वन और माइनस वन के दरमियान ही है, तो रेंज इसकी अभी भी माइनस वन और वन के दरमियान ही होगी। तो या तो वो साइन फंक्शन की डोमेन रेंज पूछ सकते हैं, या वो प्रिंसिपल साइन फंक्शन की डोमेन रेंज पूछ सकते हैं, या फिर तीसरा क्या होगा कि वो इनवर्स साइन फंक्शन की डोमेन रेंज पूछें। अब ये तो है प्रिंसिपल, अब ये क्या हो जाएगा, ये इनवर्स हो जाएगा, इनवर्स साइन फंक्शन। और देखो इसके बनाने में मैं नहीं जाऊंगा क्योंकि टॉपिक बहुत लंबा हो जाता है, लेकिन बनाने का तरीका ये होता है कि आप एक लाइन ड्रॉ करते हो, ये लाइन होती है y equal to x, इस y equal to x line पे आप इसको रिफ्लेक्ट कर देते हो, मतलब ये ग्राफ इस तरह ना, आप इसको इस तरह कर दो तो ये यूँ हो जाएगा, ये आपने रिफ्लेक्ट कर दिया। और इस तरीके से था, इसको आप यूँ कर दो तो देखो ये ये आपके पास ग्राफ आ जाएगा इनवर्स साइन फंक्शन का। लेकिन उसमें आपको जाने की ज़रूरत नहीं है, जो मैंने प्रिंसिपल साइन फंक्शन की कहानी बताई है इतना इसको याद कर लो। आपको प्रिंसिपल साइन फंक्शन की डोमेन और रेंज निकालनी आनी चाहिए। जब आपको इसकी डोमेन रेंज पता है ना तो इनवर्स की निकालना मुश्किल नहीं है। आ, आप लोगों को पता होगा जो फंक्शन है जो उसकी डोमेन होती है, इनवर्स आप कैसे निकालते हो, आप इंटरचेंज कर देते हो। ये मैंने शुरू में आप लोगों को बताया था कि अगर एक फंक्शन इस तरीके से लिखा हुआ है वन कॉमा टू, टू कॉमा थ्री, ठीक है, तो अगर आपने इसका इनवर्स निकालना है तो आप इंटरचेंज कर दो, आप इसको लिखोगे टू कॉमा वन, आप लिखोगे थ्री कॉमा टू, ठीक है। तो जो आपकी फंक्शन की डोमेन थी वन टू, वो अब रेंज बन जाएगी इनवर्स की। देखो इनवर्स में रेंज क्या है, वन टू, तो जो डोमेन है फंक्शन की वो बन गई रेंज इनवर्स फंक्शन की। अच्छा जी, और जो इस फंक्शन की रेंज थी टू और थ्री, वो बन गई डोमेन इसके इनवर्स की। तो यहाँ से आपने ऑब्जर्व किया कि एक फंक्शन है उसकी डोमेन रेंज बन जाती है इनवर्स की, और जो फंक्शन की रेंज है वो डोमेन बन जाती है इनवर्स की। तो जो प्रिंसिपल साइन फंक्शन की आपने डोमेन और रेंज निकाली है इसको बस इंटरचेंज कर दो, तो इनवर्स की क्या हो जाएगी, डोमेन जो है इसकी हो जाएगी जो इसकी रेंज थी, मतलब माइनस वन से लेके वन, और रेंज इसकी क्या हो जाएगी, माइनस पाई बाय टू से लेके पाई बाय टू, ठीक है। तो आपको इनवर्स का ग्राफ और इसकी डोमेन रेंज याद रखने की ज़रूरत नहीं है, आपको इसकी याद है इसको रिस्ट्रिक्ट करना, प्रिंसिपल साइन फंक्शन की ये डोमेन रेंज होती है, तो जो इसकी डोमेन है इनवर्स की वो रेंज बन जाएगी, जो इसकी रेंज है वो इसकी डोमेन बन जाएगी। अब देखो ये वाली वैल्यूज़ मतलब डोमेन रेंज और ये डोमेन रेंज मैं आप लोगों को टेबल में लिखवाऊंगा। तो देखो अगर ये कॉन्सेप्ट नहीं आता होगा आपको तो याद नहीं कर सकोगे आप लोग। ये सिर्फ एक फंक्शन है साइन, एक याद रखना पड़ेगा, एक याद रखना पड़ेगा, बाकी सोचो पांच और हैं, उन पांचों की आपको दो दो चीज़ें इस तरह याद रखनी पड़ेंगी तो मुश्किल हो जाएगा। तो एक तो इस ग्राफ को मैंने समझाया, ऊपर से मैंने प्रिंसिपल साइन फंक्शन को समझाया ताकि आप लोगों को डोमेन रेंज निकालने में कोई मसला ना आए। और जो प्रिंसिपल साइन फंक्शन किया है उसको आप इंटरचेंज कर देना, इनवर्स की आ जाएगी। अब बात करते हैं कोसाइन की। अगेन वही बात, कोसाइन को अगर आप देखो तो कोसाइन का ग्राफ जो है वो वन टू वन नहीं है, ठीक है। वन टू वन बनाने के लिए क्या करोगे, वही आप एक इसकी डोमेन को रिस्ट्रिक्ट कर दोगे, मतलब ग्राफ को मिटा दोगे, बस एक हिस्से में ग्राफ को आप कंसिडर करोगे। जैसे इसमें हमने ये वाला हिस्सा चूज़ किया था अपनी आसानी के लिए, इसमें हम ये वाला करेंगे, ठीक है, ज़ीरो से लेके वन एट्टी के दरमियान ये पूरा हिस्सा जो है जो मैंने यहाँ पे बनाया हुआ है, ठीक है, क्योंकि हमारे लिए ईजी है, ज़ीरो और वन एट्टी के दरमियान एंगल काफ़ी थोड़े ईजी होंगे, ठीक है, और कोई हिस्सा चूज़ करने का फ़ायदा नहीं है। तो देखो बाकी हिस्से को आप क्या कर दो, रिमूव कर दो, इसी तरह ये भी रिमूव हो जाएगा। तो अब जो आपके पास कोसाइन फंक्शन आया वो क्या हो जाएगा, वन टू वन हो जाएगा। और लेट से अगर आप इसमें आप हॉरिजॉन्टल लाइन बनाओगे तो वो एक ही पॉइंट पे क्रॉस करेगी सबको, ठीक है। तो इस तरीके से आपने कोसाइन फंक्शन को वन टू वन बना दिया। तो इसको आप क्या बोलोगे, प्रिंसिपल कोसाइन फंक्शन। और इसकी डोमेन क्या हो जाएगी प्रिंसिपल कोसाइन फंक्शन की, अगेन जो साइन की थी, नहीं साइन नहीं, अलग होगी इसकी। अगर आप देखो इसमें ग्राफ जो है वो कितने एक्स वैल्यू पे फैला हुआ है, ये एक्स वैल्यू है ज़ीरो, ये एक्स वैल्यू है पाई, तो ज़ीरो और पाई के दरमियान ही आपको ये ग्राफ नज़र आ रहा है। इसका मतलब इसकी डोमेन है ज़ीरो से लेके पाई, ठीक है। और अगर मैं रेंज की बात करूं, रेंज वही रहेगी जो कोसाइन की होती है, मैक्सिमम वैल्यू वन है, मिनिमम वैल्यू माइनस वन है, तो रेंज इसकी क्या हो जाएगी, माइनस वन से लेके वन। तो ये कॉन्सेप्ट याद होगा तो आपको ये चीज़ याद रखने की ज़रूरत नहीं है, कॉन्सेप्ट जहन में होगा फ़ौरन इसको याद कर लोगे। और अब बात की जाए इनवर्स कोसाइन फंक्शन की, तो भाई जो इसकी डोमेन थी इनवर्स की वो बन जाएगी रेंज, ठीक है, और जो प्रिंसिपल कोसाइन फंक्शन की रेंज थी वो डोमेन बन जाएगी इनवर्स कोसाइन फंक्शन की। तो इनवर्स कोसाइन फंक्शन की ये डोमेन होगी और ये इसकी रेंज होगी। ग्राफ याद करने की ज़रूरत नहीं है आपको, क्योंकि मुश्किल होगा आप लोगों के लिए याद रखना। इनवर्स के ग्राफ याद ना करो, बस नॉर्मल ग्राफ याद होना चाहिए और प्रिंसिपल का आपको पता होना चाहिए, तो आप आसानी से डोमेन रेंज निकाल लोगे। ये याद करने का कोई फ़ायदा नहीं है। और अगर अब यहाँ बात की जाए inverse trigonometric sorry inverse tangent function की, <clears throat> अगेन वही बात, इसमें आप कौन सा वाला हिस्सा कंसिडर करोगे, ये वाला पूरा, ठीक है, बाकी सबको क्या कर दो, मिटा दो। तो अब देखो ये जो हिस्सा है ये वन टू वन है, अगर आप इस पर हॉरिजॉन्टल लाइन बनाओगे तो ये एक ही पॉइंट पे क्रॉस कर रही है, ठीक है। तो ज़रा इसकी डोमेन रेंज हम निकालते हैं। डोमेन वही मतलब कि आपका ग्राफ कितनी एक्स वैल्यू पे फैला हुआ है। तो देखो पाई बाय टू और माइनस पाई बाय टू, इसके दरमियान ही आपका ग्राफ है। लेकिन यहाँ पे एक चीज़ का ख्याल रखना, राउंड ब्रैकेट लगाना। क्यों? क्योंकि आपको पता है पाई बाय टू ग्राफ के ऊपर नहीं है, pi by two, pi by two पे आपको एक एसिम्प्टोट मिल रहा है, और मैंने बताया था ये एसिम्प्टोट और ये ग्राफ कभी मिलेंगे नहीं। इसका मतलब ग्राफ में एक्स की वैल्यू पाई बाय टू नहीं हो सकती, क्योंकि जब ये लाइन इस कर्व से मिल नहीं रही तो इसका मतलब आपका ग्राफ में कभी भी x value pi by two नहीं हो सकती, उस पर आपका ग्राफ इनफाइनाइट हो रहा है। तो टेंजेंट के केस में पाई बाय टू को आप शामिल नहीं कर सकते। इसी तरह माइनस पाई बाय टू जो है इसको भी शामिल नहीं कर सकते, तो मैंने राउंड ब्रैकेट लगा दिया। और अगर यहाँ पे आप रेंज की बात करो तो रेंज जो है वो रियल नंबर है। अच्छा, रियल नंबर को लिखने का एक और तरीका भी होता है, या तो आप इस तरह लिखते हो आर, या आप रियल नंबर को इस तरह लिख दो माइनस इन्फिनिटी से लेके इन्फिनिटी, क्योंकि रियल नंबर पॉजिटिव भी नंबर आ जाएंगे अप टू इन्फिनिटी तक, बड़ा बड़े से बड़ा नंबर, और नेगेटिव इन्फिनिटी तक भी आ जाएंगे कि एक बहुत छोटा नेगेटिव नंबर है, ठीक है। तो इस तरह भी लिख सकते हो और इस तरह भी लिख सकते हो। तो अगर अब मैं बात करूँ इनवर्स टेंजेंट फंक्शन की, तो जो इसकी रेंज थी वो डोमेन बन जाएगी इनवर्स टेंजेंट फंक्शन की। तो देखो आपका ग्राफ जो है, ये पूरा ग्राफ जो है ये चलता जाएगा आगे तक, ये आगे तक जा रहा है, इसी तरह यहाँ भी जा रहा है। तो देखो पॉजिटिव एक्स एक्सिस पे भी फैला हुआ है, नेगेटिव एक्स एक्सिस पे पूरा फैला हुआ है। तो डोमेन देखो इसकी ये होगी, और जो प्रिंसिपल टेंजेंट फंक्शन की डोमेन थी वो इनवर्स की रेंज बन जाएगी, मतलब माइनस पाई बाय टू से लेके पाई बाय टू। तो देखो पाई बाय टू और माइनस पाई बाय टू के दरमियान है, जिसमें माइनस पाई बाय टू और पाई बाय टू शामिल नहीं है। तो इन शॉर्ट कंक्लूजन ये हुआ कि इसकी आप डोमेन रेंज याद रखो। कैसे याद रखोगे? अगर आपको ग्राफ याद है तो निकालना मुश्किल नहीं है। और इसकी याद रखो, इसकी कैसे याद रखोगे? अगर आपको ये पता हो कि कौन से वाले हिस्से को हम कंसीडर करते हैं तो that's it. जब आपको ये हिस्सा पता है तो आप आसानी से इसके डोमेन रेंज निकाल लोगे, और जब इसकी निकाल लोगे तो इंटरचेंज करके आप इनवर्स की भी आसानी से निकाल लोगे। उसके बाद सेवेंथ जो है वो है को टेंजेंट फंक्शन, मतलब जिसको आप कॉट कहते हो। तो कॉट का ग्राफ इस तरीके से बन रहा होता है, ठीक है। अगर आप एसिम्प्टोट देखो, एसिम्प्टोट मैंने बताया था कि ऐसी लाइन जिस पे आपका कर्व जो है वो अप्रोच कर रहा होता है, तो वो कॉट के ग्राफ में वो लाइन क्या होती है, वो लाइन वाई एक्सिस होती है, ठीक है। तो इस तरीके से आप कॉट का ग्राफ बना रहे होते हो। तो कॉट में आपको एसिम्प्टोट एक तो ज़ीरो पे मिलता है मतलब वाई एक्सिस पे आपको एक मिल रहा है, एक आपको मिलेगा पाई के ऊपर। अगर आप देखो कॉट का ग्राफ जैसे ही पाई के करीब जाता जा रहा है वो नीचे होता जा रहा है, वो कभी भी इस लाइन से नहीं मिलेगा, ठीक है। तो एक एसिम्प्टोट आपको वाई एक्सिस पे मिलता है, एक एसिम्प्टोट ये पाई से पास कर रहा होता है। इसी तरह एक एसिम्प्टोट इधर देखो तो माइनस पाई, अगर आप इधर ड्रॉ करो तो टू पाई पे मिलेगा, फिर थ्री पाई पे मिलेगा। इस तरीके से आपको एसिम्प्टोट मिलेंगे। अगर आप बात करो कॉट की डोमेन की तो देखो एक्स की वैल्यू कोई मसला कर रही है इसके अंदर। जैसे अगर आप कैलकुलेटर में कॉट के अंदर 180 डिग्री पुट करो तो एरर आ जाएगा, कॉट के अंदर ज़ीरो पुट करो तो एरर आ जाएगा। और देखने में भी लग रहा है, आ, आपने ये देखना होता है ना कि आपका ग्राफ एक्स एक्सिस पे कितना फैला हुआ है। तो देखो एक्स एक्सिस की जो ज़ीरो वैल्यू है उस पर आपका ग्राफ नहीं है, नीचे से भी देखो ज़ीरो से पहले पहले है और उधर भी देखो ज़ीरो से पहले पहले है। इसी तरह आपका ग्राफ एक्स की वैल्यू पाई पे भी नहीं है, ठीक है। तो कुछ ऐसी एक्स की वैल्यूज़ हैं जिस पे आपका ग्राफ नहीं फैला हुआ। तो जब आप इसकी डोमेन निकालो तो उन वैल्यूज़ को आप निकाल दोगे, जैसे हमने टेंजेंट में किया था कि कुछ वैल्यूज़ मसला करती है उनको हमने निकाल दिया था। तो कॉट में कौन कौन सी वैल्यू मसला करेगी? सबसे पहली बात, कॉट की डोमेन जो है वो सब रियल नंबर होंगे, ठीक है, माइनस जो मसला कर रहे हैं ज़ीरो, फिर positive negative pi, positive negative two pi, इसी तरह पॉजिटिव नेगेटिव थ्री पाई, मतलब pi two pi three pi ये भी मसला करेंगे, minus pi minus two pi minus three pi ये सब मसला कर रहे होंगे। अब लिस्ट बनाने से बेहतर है आपको कुछ जनरल फॉर्म में कन्वर्ट कर दो। तो इसकी जनरल फॉर्म क्या होगी, n pi, where n belongs to integer. जब एन की वैल्यू आप वन पुट करोगे तो पाई आ जाएगा, माइनस वन पुट करोगे तो माइनस पाई आ जाएगा, एन की वैल्यू जीरो पुट करो तो जीरो, टू पुट करो टू पाई, ठीक है। तो ये जितने भी मैंने नंबर लिखे हैं ना जो कॉट के अंदर मसला कर रहे होते हैं, तो उसका आ, उनको आप इस तरीके से भी एक्सप्रेस कर सकते हो। तो उन नंबर्स को आपने क्या करना है, रियल नंबर में से निकाल देना है। तो इस तरह आप लिख सकते हो real number minus n pi where n belongs to Z. तो जब मैं आप लोगों को टेबल करवाऊंगा ना उसमें आप लोग समझ जाना कि कॉट में ये वाली वैल्यूज़ जो हैं ये मसला कर रही होती हैं। और देखने में भी आपको ग्राफ पे लग रहा है पाई पे एसिम्प्टोट मिल रहा है, जीरो पे मिल रहा है, माइनस पाई पे मिल रहा है, ठीक है। और जहाँ तक आप बात करो इस कॉट फंक्शन की रेंज की, तो रेंज आपको दिखने में लग रही है पॉजिटिव वाई एक्सिस पे ही फैला हुआ है, नेगेटिव वाई एक्सिस पे ही फैला हुआ है। तो वाई पे कोई भी ऐसी वैल्यू नहीं है जिस पे आपका ग्राफ बीच में डिसकंटिन्यूस हुआ हुआ हो। एक्स में है, जैसे जीरो पे आपका ग्राफ डिसकंटिन्यूस है, पाई पे आपका ग्राफ जो है वो डिसकंटिन्यूस हो गया, लेकिन ऐसी कोई भी वाई वैल्यू नहीं है जिस पे आपका ग्राफ डिसकंटिन्यूस है। इसका मतलब यहाँ पे अगर आप कॉट की रेंज निकालो तो रेंज सब रियल नंबर होंगे। इस तरह भी लिख सकते हो या आप माइनस इन्फिनिटी से लेके इन्फिनिटी इस तरह भी लिख सकते हो।
अगर कॉट को आपने वन टू वन बनाना है तो वन टू वन बनाने के लिए आप क्या करोगे, जस्ट ये वाला जो हिस्सा है ना ये कंसीडर करो, ठीक है। तो ये जो प्रिंसिपल कोटेंजेंट फंक्शन है इसकी अगर आप डोमेन निकालो तो वो ज़ीरो से लेके पाई के दरमियान आएगी। आपका ग्राफ ज़ीरो और पाई के दरमियान है, जिसमें ज़ीरो भी शामिल नहीं है और पाई भी शामिल नहीं है, क्योंकि ज़ीरो पे भी आपको एक एसिम्प्टोट मिल रहा है, पाई के ऊपर भी मिल रहा है। तो आपका ग्राफ ज़ीरो और पाई के दरमियान दरमियान है, ज़ीरो और पाई के ऊपर नहीं है। तो ये प्रिंसिपल कोटेंजेंट फंक्शन की डोमेन है। और अगर आप रेंज निकालो तो रेंज तो वही पॉजिटिव इन्फिनिटी नेगेटिव इन्फिनिटी। तो जब आपने प्रिंसिपल की निकाल ली, इनवर्स में आपको मसला नहीं होगा। जो इसकी डोमेन है इनवर्स की वो क्या हो जाएगी, जो इसकी रेंज है वो इनवर्स की हो जाएगी डोमेन, ठीक है, और जो इसकी डोमेन थी वो इनवर्स की हो जाएगी रेंज, ठीक है। सीकेंट और कोसीकेंट के फंक्शन में ना आपको कप मिल रहे होते हैं, या आप ये बोल सकते हो आपको पैराबोला मिल रहा है। ये इस टाइप का ग्राफ बन रहा होता है सीकेंट फंक्शन का। तो ये वाला पॉइंट क्या होता है, ये पॉइंट एक्स एक्सिस के ऊपर होता है, सॉरी वाई एक्सिस के ऊपर होता है, और वाई वैल्यू क्या है यहाँ पे वन के बराबर है, ठीक है। सीकेंट में आपको एक एसिम्प्टोट मिलेगा पाई बाय टू पे, देखो कर्व इसके पास अप्रोच कर रहा है, इसी तरह नीचे से भी कर्व इसके पास अप्रोच कर रहा है। फिर आपको एसिम्प्टोट मिलेगा थ्री पाई बाय टू पे, ठीक है, यहाँ पे भी एक कर्व बन जाएगा, यहाँ पे भी बन जाएगा। इसी तरह नेगेटिव में आप देखो negative pi by two, negative three pi by two, इन सब पे आपको एसिम्प्टोट मिल रहा होगा। तो यहाँ पे अगर आप इनकी डोमेन लिखना चाहो तो डोमेन में आप क्या करोगे, अच्छा देखो जो सीकेंट की आप डोमेन निकालते हो ना, जैसे आपने टेंजेंट की निकाली थी, सीकेंट की भी आप वैसी निकालोगे, क्योंकि सीकेंट में भी यही वैल्यू मसला कर रही है, pi by two, three pi by two, और टेंजेंट में भी यही मसला करती थी। तो इसमें वही काम करोगे जो आपने टेंजेंट में किया था, two n plus one pi by two where n belongs to integer, इसकी आ जाएगी डोमेन। जहां तक बात है सीकेंट फंक्शन की रेंज की, तो रेंज थोड़ी अजीब सी है इसकी। अगर आप इस ग्राफ को देखो, ये ग्राफ वन वाई वैल्यू और माइनस वन वाई वैल्यू, वन और माइनस वन के दरमियान आपको ग्राफ नजर नहीं आ रहा। ये जो सीकेंट का ग्राफ है वन और माइनस वन के दरमियान नहीं है, वन से ग्रेटर पे ग्राफ है, माइनस वन से ग्रेटर पे ग्राफ है। तो यहाँ पे अगर आप रेंज निकालना चाहो इसकी सीकेंट फंक्शन की, तो उसमें वाई वैल्यू या तो आपको वन से ग्रेटर मिलेगी और वाई वैल्यू आपको माइनस वन से कम मिलेगी। या तो वाई वैल्यूज आपको वन से ग्रेटर मिलेंगी पूरी, या वाई वैल्यू माइनस वन से लेस मिलेंगी, ठीक है। जिसमें वन भी शामिल है, देखो वन इस कर्व के ऊपर है और उसमें माइनस वन भी शामिल है, ठीक है। तो देखो मैंने इनइक्वालिटी में ये नीचे वाली लाइन लगाई हुई है, मतलब वन के इक्वल भी है और वन से बड़ी है, और माइनस वन के इक्वल भी हो सकती है और माइनस वन से छोटी भी हो सकती है। ये रेंज है सीकेंट फंक्शन की।
जब आप इसको वन टू वन करोगे तो आप क्या करोगे, इस वाले हिस्से को मिटा दो, इसको मिटा दो, इसी तरीके से इस वाले हिस्से को मिटा दो। अब अगर आप हॉरिजॉन्टल लाइन बनाओगे तो वो कर्व के एक ही पॉइंट पे क्रॉस करेगी, मतलब ये ग्राफ बन जाएगा। तो अगर आप यहाँ से इसकी इस प्रिंसिपल साइन फंक्शन की डोमेन निकालो तो ये फंक्शन ज़ीरो और पाई के दरमियान दरमियान है। अच्छा, कुछ वैल्यूज़ आपको याद रख लेना, जैसे पाई बाय टू पे एसिम्प्टोट मिल रहा है, ये वाला पॉइंट वन है, इसी तरह ये वाला पॉइंट क्या है, पाई के बराबर है, ये जो पीक मिल रही है आपको पाई पे मिल रही है। तो ये चीज़ें आपको पता होनी चाहिए तो अच्छी बात होती है बहरहाल, क्योंकि अगर पता होंगी तो आप इस तरीके से प्रिंसिपल साइन फंक्शन बना लोगे, सॉरी प्रिंसिपल सीकेंट फंक्शन। अगर आप डोमेन देखो, आपका ग्राफ जीरो और पाई के दरमियान दरमियान है, ठीक है, तो जीरो से लेके पाई तक, ठीक है, जिसमें जीरो भी शामिल है, देखो जीरो के ऊपर डॉट लगा हुआ है, और जिसमें पाई भी शामिल है, ठीक है, तो यहाँ पे आप क्या कर सकते हो, स्क्वायर ब्रैकेट लगा सकते हो। लेकिन आगे आप एक चीज़ मेंशन करोगे, डोमेन एक्स वैल्यूज होती है ना, तो एक्स वैल्यू जीरो और पाई के दरमियान दरमियान है, लेकिन पाई बाय टू शामिल नहीं है उसके अंदर, ये पाई बाय टू होगा, पाई बाय टू शामिल नहीं है, क्योंकि देखने में लग रहा है पाई बाय टू पे आपका ग्राफ देखो कभी मिलेगा नहीं, इसी तरह ये ग्राफ भी पाई बाय टू पे कभी मिलेगा नहीं। तो इसका मतलब डोमेन इसकी ज़ीरो से लेके पाई के दरमियान है, जिसमें पाई बाय टू जो है वो शामिल नहीं है, मतलब x not equal to pi by two, x pi by two के बराबर नहीं हो सकता, बाकी ज़ीरो और पाई के दरमियान कुछ भी हो सकता है। और अगर आप यहाँ पे इसकी रेंज निकालो तो रेंज क्या हो जाएगी, वाई वैल्यूज, रेंज अभी भी वही है, वन से ग्रेटर ग्रेटर, वन से कम कम, ठीक है, तो रेंज होगी y greater than equal to one और y लेस देन और इक्वल टू माइनस वन, रेंज अभी भी यही है। तो जो इसकी रेंज थी वो इनवर्स सीकेंट की डोमेन बन जाएगी, ये पूरी चीज़ क्या बन जाएगी, इस फंक्शन की डोमेन बन जाएगी, और ये जो आपके पास डोमेन लिखा हुआ है ये इस फंक्शन की रेंज बन जाएगी, मतलब इनवर्स फंक्शन की रेंज बन जाएगी। अच्छा देखो, जो इसमें एक्स वैल्यूज़ होती हैं ना वो इसमें वाई वैल्यूज़ बन जाती हैं इनवर्स में, और जिसमें वाई वैल्यूज़ होती हैं वो आपको दिखने में लग रहा है एक्स वैल्यू बन जाती हैं। तो यहाँ पे जब आप रेंज लिखोगे ना, इसकी जो डोमेन थी वो रेंज थी, तो उसकी डोमेन थी ज़ीरो से लेके पाई, जिसमें पाई बाय टू शामिल नहीं है। सेम वही होगा, लेकिन इसमें आप लिखोगे y not equal to pi by two, क्योंकि इसमें एक्स वैल्यू थी, इनवर्स में ये क्या हो जाएंगी, वाई वैल्यूज़ हो जाएंगी। तो इसकी रेंज ज़ीरो और पाई के दरमियान है, जिसमें पाई बाय टू जो है वो शामिल नहीं है। और आखिरी फंक्शन है कोसीकेंट फंक्शन। कोसीकेंट और सीकेंट तकरीबन सेम टाइप के हैं, बस फ़र्क ये है कि कोसीकेंट में आपको जो एसिम्प्टोट मिलता है वो ज़ीरो पे मिल रहा होता है, इसी तरह पाई पे मिलता है, इसी तरह टू पाई पे, थ्री पाई, और नेगेटिव में भी यही सीन है। तो अगर आप इसकी डोमेन निकालो तो इसकी डोमेन बिल्कुल वैसी ही होगी जैसे आपने इसकी निकाली थी, क्योंकि इसमें भी आपको ज़ीरो पाई टू पाई इन सब पे एसिम्प्टोट मिल रहा था। तो कोटेंजेंट की हमने कैसे निकाली थी, एन पाई माइनस कर दिया था, where n belongs to integer.
और अगर आप यहाँ पे रेंज निकालो तो रेंज तो वही है जो आपके सीकेंट फंक्शन की थी कि वन से ग्रेटर ग्रेटर वैल्यूज़, माइनस वन से कम कम वैल्यूज़, ठीक है। तो रेंज यहाँ पे आ जाएगी y greater than और equal to one, y less than और equal to minus one. Inverse को इनवर्स कोसीकेंट में आप कौन सा वाला हिस्सा कंसीडर करोगे? इसको मिटा दो, इसको मिटा दो, ये वाला कंसीडर करोगे जो मैंने बनाया हुआ है। तो अगर आप inverse sorry principal cosecant function में देखो डोमेन क्या है, पाई बाय टू और माइनस पाई बाय टू के दरमियान है, जिसमें माइनस पाई बाय टू और पाई बाय टू दोनों शामिल हैं सिवाय ज़ीरो के। देखो ज़ीरो वाहिद एक्स वैल्यू है जिस पे आपका ग्राफ नहीं है, ज़ीरो पे आपको एक एसिम्प्टोट मिल रहा है, आपका ग्राफ कभी भी ज़ीरो को क्रॉस नहीं करेगा। तो माइनस पाई बाय टू से लेके पाई बाय टू, लेकिन जिसमें ज़ीरो जो है वो शामिल नहीं है। इसमें पाई बाय टू शामिल नहीं था, उसमें ज़ीरो शामिल नहीं है। और रेंज की बात करो तो रेंज अभी भी वही है इसकी, और लेस देन माइनस वन। अब जो इसकी रेंज थी वो इन्वर्स की बन जाएगी डोमेन। तो किस तरह लिखोगे, एक्स वैल्यू ग्रेटर देन और x value less than minus one. मैंने बताया था कि एक्स और वाई इंटरचेंज हो जाते हैं। इसकी रेंज में हम वाई वैल्यू यूज़ करते थे ना, जो इसकी रेंज थी वो यहाँ पे डोमेन बन गई, तो डोमेन में हम एक्स से शो कर रहे हैं इसको, और जो इसकी डोमेन में एक्स वैल्यू थी वो यहाँ पे रेंज बन जाएगी माइनस पाई बाय टू से लेके पाई बाय टू, जिसमें ज़ीरो जो है वो शामिल नहीं है। तो इसमें एक्स वैल्यू थी, इसमें वाई वैल्यू आ गई। तो इस तरीके से अब मैं नेक्स्ट लेक्चर में इंशाल्लाह आप लोगों को टेबल की फॉर्म में बताऊंगा कि इसके डोमेन और रेंज क्या है। तो अभी मैंने जस्ट आप लोगों को एक टेबल की फॉर्म में लिस्ट बना के कर दिया ताकि आप लोगों को याद करने में एक जगह पे मिल जाएगा तो आसानी हो जाएगी, ठीक है। तो ये आपको नोट्स में भी मिल जाएंगे। टोटल तेईस टाइप्स में आप लोगों को फंक्शन की पढ़ा चुका था। तो 24 टाइप क्या थी ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन, उसमें छः ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन है, जिसमें तीन जो है वो ट्रिग्नोमेट्रिक हैं, बाकी तीन जो है ये इनके रेसिप्रोकल होते हैं। और ये ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन आते कहाँ से हैं, फर्स्ट ईयर का टॉपिक है ये। आ, सबसे पहले हमने राइट एंगल ट्रायंगल से इनको डिफाइन किया था, उसके बाद हमने ट्रिग्नोमेट्री को एक्सटेंड करने के लिए यूनिट सर्किल के ज़रिए से इसको डिफाइन किया था। तो बेसिकली ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन जो है वो डिफाइन हुए हुए यूनिट सर्किल से। साइन फंक्शन जो है मैंने बताया था इसकी डोमेन है सब रियल नंबर और रेंज जो है वो माइनस वन से लेके वन है। तो ये आप लोग देख लेना सारे जो इंपॉर्टेंट है वो मैं बता दूँ। अगर आप टेंजेंट की बात करो तो टेंजेंट की रेंज जो है वो तो सब रियल नंबर होते हैं, लेकिन जहाँ तक डोमेन की बात है मैंने बताया था pi by two, three pi by two, इसी तरह फाइव पाई बाय टू और नेगेटिव में भी ये मसला करते हैं, ठीक है। तो हम क्या करते हैं, इनको रियल नंबर में से हम निकाल देते हैं। जो नंबर्स मसला कर रहे होते हैं उसको आप रियल नंबर में से निकाल दो।
तो ये सारे नंबर, ये जो pi by two, three pi by two, इसको हम बोलेंगे ऑड मल्टीपल ऑफ 90। इसको लिखने का तरीका ये था two n plus one pi by two. तो रियल नंबर के सेट में से मैंने इनको माइनस कर दिया और आगे मैंने लिख दिया कि एन जो है वो बिलोंग्स टू इंटीजर। मतलब अगर आप यहाँ पे ज़ीरो पुट करो तो पाई बाय ज़ीरो आ जाएगा, नहीं ज़ीरो पुट करने से पाई बाय टू आएगा, एन की वैल्यू वन पुट करने से थ्री पाई बाय टू, इसी तरह फाइव पाई बाय टू, और अगर आप नेगेटिव वैल्यू पुट करो तो नेगेटिव आपके पास आते जाएंगे, ठीक है। तो ये तो बात होगी थी टेंजेंट की डोमेन की। अगर आप कॉट की बात करो तो कॉट में pi zero, pi, two pi, three pi, four pi, आप ये कह सकते हो कि जो पाई है ना इसके इंटीग्रल मल्टीपल, मतलब इंटीग्रल मल्टीपल क्या होंगे, zero pi, one pi, two pi, three pi. इसी तरह इंटीजर नेगेटिव भी होते हैं, minus pi, minus two pi, minus three pi. ये सब नंबर जो है ये मसला करते हैं। अगर आप कॉट के अंदर पुट करो तो वो अनडिफाइन हो जाता है। तो मैंने क्या किया, इनको रियल नंबर में से निकाल दिया और इनका लिखने का तरीका क्या था, n pi where n belongs to integer. Range तो इनकी रियल नंबर थी। सेक और टेंजेंट की डोमेन सेम होगी। उसकी रीज़न ये है कि टेंजेंट किसके बराबर होता है, साइन ओवर कॉस। इसी तरीके से सेक किसके बराबर होता है, वन ओवर कॉस। तो मसला कब होता है, जब आपका डिनोमिनेटर जीरो हो रहा है। दोनों केसेस में देखो डिनोमिनेटर में क्या आ रहा है, जीरो आ रहा है, इस सॉरी डिनोमिनेटर में क्या आ रहा है, कॉस आ रहा है। तो हम यहाँ जो टेंजेंट की डोमेन है ना वो इस तरीके से निकाली जाती है कि इसके डिनोमिनेटर में कॉस है, तो आपने ये देखना है कॉस जीरो कहाँ पे होता है। तो कॉस जीरो पाई बाय टू पे होता है, इसी तरह थ्री पाई बाय टू पे होता है। तो ये सारे नंबर हमने टेंजेंट से निकाल दिए थे। तो सेम सेक के लिए भी वही होगा, क्योंकि सेक का डिनोमिनेटर भी कॉस है और कॉस जीरो कब होगा, इन सब एंगल्स पे। बस डिनोमिनेटर आपका जीरो नहीं होना चाहिए, क्योंकि अगर डिनोमिनेटर जीरो हो गया फ्रैक्शन आपकी अनडिफाइन हो जाती है। तो इसलिए टेंजेंट और सेक इन दोनों की डोमेन सेम है, क्योंकि दोनों के डिनोमिनेटर में क्या आ रहा होता है, कॉस आ रहा होता है। तो जो आप टेंजेंट की डोमेन याद रखो, सेम वही आपको सेक की याद रखनी है। और अगर इनकी भूल जाओ तो मैंने आप लोगों को ग्राफ बताया हुआ है, ग्राफ याद रखो, आपको आसानी से याद आ जाएगा। और जहां तक बात कॉट की की जाए, कॉट और कॉसेक इनकी सेम डोमेन होगी, क्योंकि कॉट के डिनोमिनेटर में साइन आता है और कॉसेक भी बराबर होता है वन ओवर साइन के, तो दोनों के डिनोमिनेटर में साइन आता है। जहां तक बात की जाए सेक और कॉसेक की रेंज की, तो इन दोनों की रेंज सेम होती है। और रेंज क्या होती है, या तो आपके पास वन से ग्रेटर वैल्यू आएंगी, वन टू थ्री फोर, और वन भी आ सकता है, इक्वल टू वन भी है ना, वन भी आ सकता है, या वन से ग्रेटर वैल्यू आएंगी, या आपके पास माइनस वन आएगा या माइनस वन से कम कम वैल्यूज आ रही होंगी। सेक में भी ये होता है, कॉसेक में भी यही होता है।
इसी तरह आप इनवर्स ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन की बात करो तो इनवर्स में साइन इनवर्स की अगर डोमेन देखो माइनस वन और वन के दरमियान, आ, ये सवाल अगर आपसे पूछा जाए कि आप इसकी वैल्यू फाइंड करो साइन इनवर्स टू की, तो सवाल ही गलत है, पॉसिबल ही नहीं है इसका। क्यों? क्योंकि जो साइन इनवर्स है ना एक्स, ये आप कहाँ से लेके कहाँ तक पुट कर सकते हो, माइनस वन से लेके वन के दरमियान पुट कर सकते हो, तो माइनस वन और वन के दरमियान तो टू आते ही नहीं है। That's why अगर आप कैलकुलेटर में साइन इनवर्स टू निकालो तो वो आपको एरर दे देगा। तो उसके पीछे रीज़न यही होती है कि इसकी जो एक्स वैल्यू है जो आप पुट कर सकते हो वो वन और माइनस वन के दरमियान ही पुट कर सकते हो, इसके अलावा पुट नहीं कर सकते। सेम कॉस इनवर्स के लिए भी यही है। तो जब एरर आए कैलकुलेटर में तो समझ जाना ये उसके पीछे रीज़न है, क्योंकि छोटी छोटी बातें हैं ना कॉन्सेप्चुअल, ये आपसे वो एमसीक्यूज में पूछ सकते हैं, इसकी वैल्यू पूछ लें। अब आपको लगेगा यार साइन इनवर्स टू की कुछ ना कुछ वैल्यू होगी, अगर आपको नहीं पता तो आप तुक्का लगा कर आ जाओगे। हालांकि अगर आपको कॉन्सेप्ट पता हो तो आप फ़ौरन बोल सकते हो भाई ऐसा पॉसिबल ही नहीं है, ठीक है। तो कॉन्सेप्ट नहीं पता होता इंसान कहता है कुछ ना कुछ तो होगा, वो किसी भी ऑप्शन पे लगा कर आ जाओगे। अच्छा, इनकी रेंज साइन इनवर्स की रेंज होती है माइनस नाइन्टी से लेके नाइन्टी। यही रीज़न है अगर आप कैलकुलेटर में साइन इनवर्स कुछ भी डालो, मतलब वन और माइनस वन के अंदर डालो, इनके दरमियान कुछ भी आप कैलकुलेटर में साइन इनवर्स की वैल्यू पुट करो, कैलकुलेटर में का आंसर जो है, जो आपको वो आंसर देगा वो 90 और माइनस नाइन्टी के दरमियान देगा। हालांकि आपको ये चीज़ पता है कि अगर आप साइन इनवर्स वन अपॉन टू डालो, sine inverse one upon two first year में भी हम पढ़ेंगे क्या मतलब है इसका, लेकिन इसका बेसिकली मतलब होता है कि साइन किस एंगल पे वन अपॉन टू है। साइन इनवर्स वन अपॉन टू का मतलब होता है साइन किस एंगल के ऊपर वन अपॉन टू है। तो हम आंसर इसका क्या लिखते हैं, थर्टी। साइन थर्टी डिग्री आप निकालो तो वन ओवर टू होता है। तो साइन इनवर्स वन ओवर टू आपसे एंगल मांग रहा है कि किस एंगल पे ये वन अपॉन टू है, तो रिजल्ट में आपके पास क्या आता है थर्टी डिग्री। लेकिन सेम इसका आंसर वन फिफ्टी डिग्री भी हो सकता है, क्योंकि साइन वन फिफ्टी पे भी वन ओवर टू होता है, लेकिन कैलकुलेटर आपको थर्टी देगा। अब रीजन समझो क्यों, क्योंकि थर्टी इस रेंज के अंदर आ रहा है, उस वाली रेंज के अंदर नाइन्टी और माइनस नाइन्टी इनके दरमियान वन फिफ्टी नहीं आता, वन फिफ्टी इनकी रेंज से बाहर है। तो that's why जब हम फर्स्ट ईयर में इनवर्स ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शंस और इक्वेशंस को जब हम सॉल्व करते थे ना, तो स्टूडेंट के जहन में आता है यार कि कैलकुलेटर हमें थर्टी डिग्री बोल रहा है और हमारा एक आंसर वन फिफ्टी डिग्री भी है, तो कैलकुलेटर वन फिफ्टी क्यों नहीं दे रहा? तो उसकी रीज़न ही ये है कि इनवर्स साइन फंक्शन का आंसर नाइन्टी और माइनस नाइन्टी के दरमियान ही होगा। और ये रेंज कैसे बनी थी ये मैंने लास्ट लेक्चर में बताया था कि नाइन्टी और माइनस नाइन्टी क्यों है, वो मैंने लास्ट लेक्चर में डिटेल में बताया था। कॉस इनवर्स की बात करो तो देखो उसका आंसर हमेशा जीरो और पाई के दरमियान आएगा। अगर आप कैलकुलेटर में लिखो ना कॉस इनवर्स कॉस इनवर्स वन अपॉइंट टू, तो कैलकुलेटर आपको आंसर देगा सिक्सटी डिग्री। लेकिन माइनस सिक्सटी डिग्री भी अगर आप कैलकुलेटर में माइनस सिक्सटी डिग्री लिखो, मतलब कॉस माइनस सिक्सटी या कॉस सिक्सटी लिखो, आंसर हमेशा वन ओवर टू आएगा। लेकिन कॉस इनवर्स करने से कैलकुलेटर आपको जस्ट सिक्सटी डिग्री आंसर देगा, हालांकि इसका माइनस सिक्सटी डिग्री भी है, लेकिन वही बात जीरो और पाई के दरमियान कौन सा एंगल है, सिक्सटी डिग्री है, इसलिए कैलकुलेटर आपको ये आंसर देगा। बाकी हम ये फर्स्ट ईयर में भी इंशाल्लाह डिटेल से कॉन्सेप्ट कर लेंगे क्या चीज़ें होती हैं। टेंजेंट इनवर्स की डोमेन रेंज, डोमेन तो रियल नंबर है, रेंज जो है वो आपको साइन से मिलती हुई लग रही है, साइन इनवर्स से, लेकिन फ़र्क ये है कि इसमें स्क्वायर ब्रैकेट है और इसमें राउंड ब्रैकेट है। मतलब स्क्वायर ब्रैकेट का मतलब होता है वो वैल्यू शामिल है, इसमें माइनस नाइन्टी और नाइन्टी शामिल है, लेकिन टेंजेंट के अंदर शामिल नहीं है। इसी तरह कॉट इनवर्स में भी देखो, कॉस इनवर्स और कॉट इनवर्स, इनकी रेंज दिखने में सेम लग रही है, लेकिन फ़र्क ये है कि इसमें राउंड ब्रैकेट और उसमें स्क्वायर ब्रैकेट है। सेक इनवर्स में जो डोमेन है वो मतलब सेक इनवर्स के अंदर आप वन से ग्रेटर वैल्यू पुट कर सकते हो या वन भी पुट कर सकते हो, या आप माइनस वन या माइनस वन से कम वैल्यू पुट कर सकते हो। अगेन वही बात कि अगर आप कैलकुलेटर में पुट करो सेक इनवर्स 0.5, एरर आ जाएगा। मैंने बताया वैल्यू वन से बड़ी माइनस वन से छोटी, तो ये ना वन से बड़ा है ना ये माइनस वन से छोटा है, ये उनके दरमियान आ रही है, तो इसका मतलब ये आप पुट नहीं कर सकते। तो अगर आप ये कैलकुलेटर में पुट करोगे वो आपको एरर दे देगा। इसी तरह अगर आप सेक इनवर्स जीरो पुट करोगे तब भी वो एरर दे देगा। तो इन छोटे छोटे कॉन्सेप्ट को ध्यान में रखना। जहां तक बात सेक इनवर्स की रेंज की है तो वो जीरो से लेके पाई के दरमियान है, लेकिन मैंने बताया था उसमें पाई बाय टू शामिल नहीं है, क्योंकि पाई बाय टू पे आपको एक एसिम्प्टोट मिल रहा था। इसी तरह कॉसेक इनवर्स की डोमेन तो सेम है जो सेक इनवर्स की है, बस इसमें रेंज जो है वो माइनस नाइन्टी से लेके नाइन्टी है, जिसमें माइनस नाइन्टी भी शामिल है, नाइन्टी भी शामिल है, मतलब काफ़ी हद तक इसकी साइन इनवर्स वाली है। बस इसके अंदर मसला ये है कि इस पूरी रेंज के अंदर देखो 90 और माइनस नाइन्टी के दरमियान एक एंगल जीरो डिग्री भी होगा, 90, 45 करते करते 30, 20, 10, फिर ज़ीरो आएगा, फिर माइनस टेन, माइनस फिफ्टी, माइनस ninety. तो 90 और माइनस नाइन्टी के दरमियान एक एंगल ज़ीरो भी है जो कि शामिल नहीं है, क्योंकि मैंने बताया था कोसेक इनवर्स में ज़ीरो पे आपको एक एसिम्प्टोट मिल रहा है। तो इसकी काफ़ी हद तक रेंज साइन इनवर्स वाली है, बस साइन इनवर्स में ज़ीरो भी आ सकता है लेकिन कोसेक इनवर्स में ज़ीरो नहीं आ सकता।